Hi everyone, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे और बढ़िया बढ़िया जो है सर्दी को एंजॉय कर रहे होंगे, क्योंकि सर्दी अच्छी खासी ज़बरदस्त पड़ रही है और आज निकल गई है बहुत अच्छी धूप, पर सर्दी कम नहीं है, सर्दी इतनी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। हाँ, धूप बड़ी बहुत ही चमकदार सी निकली आज, तेज़ धूप है मतलब। तो अगर धूप में बैठते हैं तो शरीर को अच्छी गर्माहट मिलेगी, लेकिन धूप में बैठने का टाइम मिलेगा तब धूप में बैठेंगे। तो अब मैं जो है खाना बनाने के लिए जा रही हूँ किचन में। ये आ गए हैं अंश और अंश के पापा, जल्दी आ गए हैं सुबह। सुबह नहीं आए मतलब, ये आए हैं करीब साढ़े ग्यारह बजे। तो अब जो है मैं खाना बनाऊंगी, क्योंकि इन फिर इनको ऑफिस जाना है, हाफ डे इनका रेस्ट लगता है और फिर उसके बाद इनका ऑफिस होता है। तो बस मैं फटाफट से खाना बना दूंगी अब। और खाने में ये लेके आए हैं घर से ताज़ा ताज़ा मट्ठा, मतलब बुआ जी के यहाँ गए थे मेरे मायके, तो वहाँ से ताज़ा ताज़ा मट्ठा लेके आए हैं। मैं बनाने वाली हूँ कढ़ी। और आप बोलेंगे अभी तो जुकाम हो रखे थे, कल की वीडियो में जुकाम और आज कढ़ी, तो कोई बात नहीं, मुझे ही जुकाम है और बाकी सबकी तबीयत थोड़ी ठीक ही है अब तो। और कढ़ी कहते हैं ना, कढ़ी नुकसान नहीं करती है <laughs> जुकाम वगैरह में। और मैं चावल वगैरह तो खाऊंगी नहीं, एक आध रोटी लूँगी तो थोड़ी बहुत कढ़ी से ले लूँगी। बाकी सबकी तबीयत ठीक है। इनकी तो रोटी मुझे सेकनी है और मैं भी एक आध रोटी ले लूँगी कढ़ी से। तो चलिए अभी मैं जो है ज़्यादा बातें नहीं करती, क्योंकि इनको फिर लेट हो जाएगा, खाना बनने में भी टाइम लगेगा। कढ़ी पकौड़ा बनाऊँगी, ताज़े ताज़े मट्ठे की कढ़ी, जो घर की गांव वाली छाछ होती है, जो हंडी में दूध कढ़ाते हैं ना गांव में, हारे में रख के। तो मेरा रहना होता नहीं है और मेरे मायके में अब कोई करता भी नहीं है, हंडी वगैरह में दूध रखते भी नहीं हैं, बस मम्मी ऐसे ही करती है, ऐसे ही गर्म कर लेती है। फ़िलहाल जब हम गए थे तो दूध हो ही नहीं रहा था। कभी दिखाऊंगी हारे में कैसे हंडी में दूध कढ़ता है, तो वो दिखाऊंगी। और उसकी जो मट्ठा बनता है ना, हमारे यहाँ तो छा बोली जाती है, छाछ, छा, मट्ठा जो भी, तो वो आया है बुआ जी के यहाँ से, तो उसकी मैं कढ़ी बनाऊंगी। तो चलिए पहले आपको जो है मट्ठा दिखा देती हूँ और फिर कढ़ी बनाना शुरू करते हैं, तैयारी करते हैं। अभी कोई मैंने तैयारी नहीं किया, अभी सुबह का ही काम किया है। तो चलिए बाकी बातें बाद में करेंगे, पहले हम खाना बनाना शुरू कर लेते हैं। देखिए ये दो दो बोतल आई हैं ताज़े ताज़े मट्ठे की गांव से, और बहुत ही गाढ़ा गाढ़ा सा थिक सा हमारा ये मट्ठा है।
तो गाँव की तो खाने पीने की बात ही अलग है। तो चलिए अब जो है कढ़ी की तैयारी करती हूँ। एक बोतल की कढ़ी बन जाएगी, एक बच जाएगी, तो उसको कोई पीना चाहेगा पी लेगा। यहाँ पे मैंने जो है ये चावल रख लिया निकाल के, इनको मैं भिगा के रख देती हूँ। ये छोटा गिलास है, मतलब नॉर्मल गिलास है, ये डेढ़ गिलास चावल लिए हैं मैंने, तो इनको मैं भिगा के रख दूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं किचन मैंने पूरी जो है सुबह की क्लीन कर ली है। तो चलिए अब मैं जो है चावल भिगा देती हूँ और कढ़ी की तैयारी करते हैं।
चलिए अब बस मैं किचन में लग जाती हूँ काम में। तो मट्ठा एक साइड कर देते हैं, एक बोतल तो अभी खाली कर लूँगी और एक अभी बच जाएगी। तो सबसे पहले चावल अच्छे से धुल के रख देती हूँ, निकाल के पहले ही रख लिए थे, क्योंकि जब तक मैं कढ़ी की तैयारी करूँगी, कढ़ी का तड़का सारा काम करूँगी, तब तक इनको कुछ टाइम हो जाएगा और अच्छे से चावल फूल जाएंगे। पच्चीस तीस मिनट तो कम से कम चावल भीगने ही चाहिए और इतना टाइम अभी आराम से लगने वाला है, क्योंकि कढ़ी की अभी मैंने कोई तैयारी नहीं की है, तड़का वगैरह प्याज लहसुन कुछ भी नहीं किया है, तो उसमें इतना टाइम मुझे लगने वाला है। और अभी मेरा दूध वाला भी नहीं आया है, तो दूध भी लेना है बीच में, फिर गरम करूँगी, तो ये सारे काम भी अभी करने हैं। तो देखिए सबसे पहले तो मैंने प्याज लहसुन काट लिया है और यहाँ पे अब मट्ठा खाली कर लेते हैं। तो ये मैंने चाय वाला भगोना लिया है और ये भगोना ना मेरा पता नहीं एक साइड से इसकी जो है नीचे की वो कोटिंग होती है अलग से इंडक्शन की, वो हटने लगी है इसकी, ब्लैक ब्लैक हो गया है नीचे से ये सारा। तो ये बहुत ही अच्छा सा हैवी सा मेरा चायदान या जो भी बोले आप सॉस पैन तो अच्छा था, लेकिन पता नहीं नीचे क्या हुआ, ये ख़राब हो गया है। और ये मट्ठा डालने के बाद फिर मैंने इसमें बेसन डाल दिया है और बेसन मैंने कोई मेजरमेंट से नहीं डाला, अंदाज़ा तो हो ही जाता है, इतना मतलब इतना टाइम खाना बनाते हुए हो गया, तो मैंने अंदाज़े से इसमें बेसन डाल लिया है। और फिर वो कढ़ी की क्वांटिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है कि हमें कढ़ी कितनी बनानी है। तो मट्ठा बेसन का मैंने घोल तैयार करके रख लिया है और यहाँ पे कढ़ाई में सरसों का तेल अच्छे से गर्म करने के बाद धुआं निकलने लगता है, तब मैं उसको यूज़ करती हूँ। फिर उसमें लाल मिर्च डाल दी है, सूखी लाल मिर्च और मेथी दाना, हींग डाला है। तो मेथी दाना, लाल मिर्च, हींग होने के बाद फिर मैंने उसमें डाल दिया है प्याज, लहसुन साथ में ही डाल दिया है। और कढ़ी में लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा डालती हूँ मैं, कढ़ी हो गया, साग हो गया, तो इस तरह की जो चीज़ें हैं इनमें लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा ही अच्छा लगता है। और सर्दी का मौसम है, कढ़ी वगैरह फिर जो है नुकसान नहीं करती है अगर अच्छे से लहसुन अदरक हम इसमें डाल लें। और अदरक मैं साथ साथ ग्रेट करके डाल दूँगी।
वैसे तो चॉप भी कर सकते हैं या पेस्ट डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ग्रेट ही कर लिया है। चॉप फिर बच्चों के मुंह में आ जाता है और उनका टेस्ट ख़राब हो जाता है। अंश को अदरक से बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है, अगर मतलब थोड़ा सा भी उसके मुंह में फ्लेवर आ जाए तो उसका सारा स्वाद ख़राब हो जाता है। तो इसलिए मैंने ग्रेट करके डाल लिया है। और प्याज का कलर आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। इसमें मैं डाल लूँगी धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। और Kadhhi में तड़का थोड़ा सा अच्छा सा भुना हुआ हो ना, थोड़ा सा डार्क सा, तो ही Kadhhi में अच्छा कलर आता है, वरना Kadhhi फीकी फीकी सी दिखती है, फीकी फीकी सी देखने में भी लगती है। तो Kadhhi का तड़का थोड़ा सा डार्क ही अच्छा लगता है और taste भी उसमें तभी आता है। अगर हम अच्छे से तड़का भूनते हैं, प्याज भूनते हैं, तो उसकी खुशबू अलग ही पूरे घर में फैलती है। और जब हमारी प्याज ना वाइट वाइट रहती है तो उसमें इतनी खुशबू नहीं आती सब्जी में, वो फीकी फीकी सी सब्जी लगती है। बाकी सबके तरीके अलग होते हैं बनाने के, कुछ लोग वाइट प्याज रखते हैं, कुछ ज़्यादा ही डार्क ब्राउन करते हैं, लेकिन मैं मीडियम करती हूँ। और बस अच्छे से जो है फिर मैंने इसमें घोल डाल दिया है। और घोल डालने के बाद जो बेसन मट्ठे का घोल डाला है उसमें मैं इसको साथ साथ चलाती रहूँगी, नहीं तो मट्ठा फटने का डर रहता है। और बस अब बॉयल आने ही वाला है, तो इसमें मैंने डाल दिया है नमक। और जब से मैं इसको लगातार चला रही हूँ, बीच बीच में ऐसा नहीं है बिल्कुल लगातार ही चलाते हैं, लेकिन ज़्यादा देर इसको रुकने नहीं देते। और Kadhhi में बॉयल आने के बाद अब मैं आ गई हूँ बाहर, दूध वाला आ गया है तो अब मैं दूध ले लूँगी। और यहाँ पे पापा और जो दीदी हैं वो बैठे हुए हैं धूप में। वैसे तो छत पे चले जाते हैं, लेकिन अभी दीदी जा नहीं रही है। और पापा इनको अच्छे से यहाँ पे चलाना फिराना तो ये करते रहते हैं साथ में। और आज धूप निकली है कई दिनों बाद, तो सब धूप में बैठे हैं। और श्रेय फ़िलहाल पापा के साथ कहीं बाहर गया है, घर पे था नहीं है, नहीं तो दूध वगैरह श्रेय ले लेता है। तो मैं दूध लेके आ गई हूँ। और आपने देखा पापा के सामने जो है हम गांव वाले लोग ऐसे रहते हैं, सर पे शॉल लेके, अच्छे से शॉल ओढ़ के। तो गांव जैसा ही सब मेरा खान पान रहन सहन सब गांव जैसा ही है। बस थोड़ा सा ये है कि हाँ गांव में पशु वगैरह का काम होता है पे वो नहीं है। तो चलिए बातें तो बहुत हो गई, कितनी सारी बातें बता दी मैंने। अब मैं ये है Kadhhi का जो पकौड़ा है उसके लिए कढ़ाई चढ़ाई है साथ साथ, और ये बैटर इसका तैयार कर रही हूँ, मतलब बेसन का घोल, नमक, मिर्च, हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला, ये सब मैंने इसमें ऐड किया है। और थोड़ा सा पानी डाल के इसका जो है ये मिक्सचर तैयार कर लिया है। अब इसमें और पानी डालूंगी, लेकिन पहले थोड़े पानी से जो बेसन हम घोलते हैं ना तो फिर उसमें लम्स नहीं पड़ते। और बस अच्छा सा बैटर तैयार करके अब मैं ये पकौड़े इसके जो है उतार लूँगी। और पकौड़े मैं हाथ से छोटे छोटे डाल देती हूँ, आप देख सकते हैं बहुत ही गोल शेप के जो है पकौड़े डलते हैं हाथ से। और मैं कभी भी चम्मच वगैरह से पकौड़े नहीं डाल पाती, ना ही मुझसे डलते हैं अच्छे से, तो वो मैं हाथ से ही करती हूँ। और ये पकौड़े मीडियम आंच पे पक रहे हैं। उधर मैंने चावल डाल दिए हैं, पानी बॉयल हो गया था और Kadhhi को मैंने इंडक्शन पर रखा है एक साइड, वो धीरे धीरे पकती रहेगी, उसको मैं बीच में चलाती रहूँगी। और ये पकौड़े तेज़ आंच पर नहीं तलने होते हैं, बहुत ही मीडियम आंच पे तलने होते हैं, क्योंकि फिर बेसन इनका जो है अंदर से कच्चा रह जाता है। इसमें आलू वगैरह कुछ होते नहीं है, खाली बेसन का पकौड़ा है ये, तो इसको मीडियम आंच पे काफ़ी टाइम लगता है। और आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा सा गोल्डन ब्राउन आ चुका है। और अब मैं इनको बाहर निकाल लूँगी। तो पकौड़े भी हमारे Kadhhi के बन गए हैं और उधर Kadhhi भी तैयार ही हो गई है तब तक। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी Kadhhi हमारी, Kadhhi तो है ही लेकिन कड़ गई है तो और भी ज़्यादा अच्छी बन गई है। और Kadhhi का नाम ही कढ़ाना है, कड़ कड़ के ही Kadhhi तैयार होती है। अब मैंने इसमें डाल दिया है गरम मसाला और थोड़ा सा इसको और पकाऊंगी अभी। लेकिन Kadhhi को एक साइड छोड़ दे पकने के लिए तो टेस्ट उसमें कुछ और ही आता है। और जल्दी जल्दी में हम Kadhhi बनाते हैं तो उतना टेस्ट नहीं आ पाता। इसको मैंने गैस के ऊपर ही रख दिया था क्योंकि यहाँ से कढ़ाई हटा दी है। और अब मैं इसमें डाल दूँगी ये पकोड़े। और ये पकोड़े बिल्कुल सिंपल बने हैं लेकिन सॉफ्ट बने हैं। और पकोड़े डालने के बाद बस एक मिनट का मैं इनमें बॉयल दूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं। अगर ज़्यादा देर पकोड़े पकते हैं Kadhhi में तो वो अंदर से ना फिर थिक होने लगते हैं, या फिर जो बहुत ही सॉफ्ट पकौड़े होते हैं वो घुलने लगते हैं। तो एक मिनट इनको पकाऊंगी जिससे कि फ्लेवर सा अच्छा हो जाए पकौड़े के अंदर भी Kadhhi का। और उस बीच में दूध मेरा भी ऐसे ही रखा हुआ था तो दूध मैं छान लूँगी यहाँ पे दूसरे भगोने में। हमेशा ऐसे ही करती हूँ, छलनी वगैरह मैं बाहर लेके नहीं जाती हूँ, तो अंदर इसको दूसरे भगोने में छानती हूँ। दो भगोने में दूध के बना के रखती हूँ, या फिर डब्बे वगैरह में बाहर से लेके आते हैं तो इतना बड़ा डब्बा धो, ये करो वो करो रोज़, तो वो तो मैं नहीं रखती हूँ। और यहाँ पे चावल मेरे तैयार हो गए हैं, अब मैं इनका पानी निकाल दूँगी। और पानी मतलब मार निकालने का ये इजी तरीका है मेरा। जो ये छलनी होती है जाली वाली, जिसको बोलते हैं हम दूध पे ढकने वाली जाली या छलनी, तो उसको ऊपर लगाती हूँ और फिर मैं इसका पानी निकाल देती हूँ। तो बहुत ही जल्दी जो है हमारा मांड चावल से अलग हो जाता है। और Kadhhi देखिए, गैस मैंने ऑफ़ कर दी है और Kadhhi पे कलर भी कितना प्यारा आया है और टेस्ट और इसकी खुशबू, क्योंकि ये कड़े हुए मट्ठे की Kadhhi है, जो गांव का कड़ा हुआ मट्ठा होता है उसका टेस्ट अलग ही आता है। तो चावल भी तैयार हो गए हैं, उधर दूध बॉयल हो रहा है, Kadhhi भी तैयार हो गई है। और चाहे तो आप इसमें ऊपर से लाल मिर्च वाला तड़का लगा सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं लगाया।
क्योंकि शाम को बच जाएगी तो मैं शाम को इसमें तड़का लगाऊंगी। एक तड़का पहले ही अच्छे से लगा चुकी हूँ और अब मैं यहाँ आटा तैयार करूँगी इनकी रोटी के लिए। रोटी ज़्यादा नहीं बनाऊंगी, बस एक दो रोटी मैं ले लूँगी और एक दो रोटी ये लेंगे। ये तो खैर रोटी लेंगे क्योंकि चावल इस टाइम इन्होंने बिल्कुल बंद कर रखे हैं। तो दो से तीन रोटी, मतलब पाँच रोटी मुझे कुल मिला के बनानी है। तो बस इतना ही मैं आटा बनाऊंगी। और लंच तो सभी करेंगे लेकिन इतना हैवी लंच नहीं करेंगे क्योंकि सुबह मैंने ब्रेकफास्ट बनाया था तो सबने ब्रेकफास्ट लिया था अच्छे से, पापा ने भी। और पापा तो यही बोल रहे थे कि जब खाना बनाना था तो फिर इतना हैवी ब्रेकफास्ट बनाने की क्या ज़रूरत थी। मैंने पापा मुझे नहीं पता था कि इतनी जल्दी आ जाएंगे और मैं कढ़ी चावल बनाने वाली हूँ। तो इसीलिए मेरे यहाँ या तो सुबह का ब्रेकफास्ट हैवी होता है, लंच बहुत ही हल्का होता है, या फिर बस लंच ही होगा, ब्रेकफास्ट नहीं। तीनों टाइम नहीं खा पाते हैं इतना हैवी, तीनों टाइम इतने सर्दी के मौसम में छोटा टाइम होता है, थोड़ा टाइम होता है मतलब। तो आटा मैंने थोड़ा सा बना के रख दिया है और साथ साथ आटा बनाने के बाद मैं ये किचन जो है साथ साथ साफ़ कर दूँगी यहाँ पे, क्योंकि कढ़ी बनाई है तो छींटे वीटे आ ही जाते हैं और फिर मुझे रोटी भी स्लैब के ऊपर ही बेलनी होती है, तो इसलिए एक बार मैं अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं थाली लंच की लग चुकी है और ये थाली बच्चों के लिए मैंने लगा दी है क्योंकि ये तो चावल नहीं लेंगे। और आज प्रॉपर गांव का खाना है, कढ़ी चावल, शक्कर चावल और रोटी बनाई थी तो रोटी मैंने रख दी है। और कढ़ी का कलर यहाँ पे बड़ा ही अजीब सा आ रहा है, वाइट वाइट सा, लेकिन कढ़ी का कलर बहुत अच्छा था। और आजकल जो है फिर आप बोलते हो कि मिक्स रोटी नहीं बनाती है हो शुगर वाले के लिए, तो आजकल मैं इनकी ब्लैक वाली रोटी आपको दिखा रही हूँ। तो आइए आप लोग भी ये टेस्टी सा लंच कर लीजिए, बहुत ही सिंपल, बहुत ही टेस्टी। और बताइए कि कैसी लगी आपको ये Kadhhi की रेसिपी।
देखिए खाने पीने का काम हो गया है, बर्तन किचन सब मैंने क्लीन कर दिया है। और आप देख सकते हैं इधर कढ़ी मैंने ऐसे ही छोड़ दी है, दूध इधर रखा है और चावल मैंने इसमें कर दिए हैं बाउल में। तो चावल तो थोड़े से ही बचे हैं क्योंकि मैंने ज़्यादा नहीं बनाए थे। और कढ़ी शाम को मैं इसी में तड़का लगा लूँगी, ऊपर से कड़छी वाला तड़का लगा दूँगी तो कढ़ी इसी में अच्छे से गर्म हो जाएगी। तो ये काम तो मेरा कंप्लीट हो गया। अब मैं जो है थोड़ा सा देखती हूँ, या तो थोड़ी देर धूप में बैठती हूँ या फिर थोड़ा सा वीडियो का काम है वो करती हूँ, देखती हूँ क्या करती हूँ।
और अब शाम होने वाली है, शाम के चार साढ़े चार का टाइम हो रहा है, मैंने ठीक से देखा नहीं है। थोड़े से कपड़े थे और आज मैंने कपड़े नहीं धुले, ये कल के कपड़े थे तो धूप अच्छी निकली थी। ये मैंने दो चार कपड़े जो मोटे थे, जैकेट वगैरह, जीन्स, वो मैंने बाहर डाल दिए थे। और ये थोड़े से डब्बे खाली हुए थे कुछ, तो ये मैंने धो के अच्छे से धूप में रख दिए थे यहाँ पे। और धूप का यही फ़ायदा है कि हमारे बहुत सारे सामान जो है धूप में सूख जाते हैं। डब्बों में जो स्मेल रहती है दूसरी चीज़ की, फिर हम कुछ और उसमें डाल दें तो फिर वो धूप से निकल जाती है। और बस यहाँ पे अब चाय बन रही है।
बच्चे अभी कुछ नहीं ले रहे हैं, बच्चे ने दोनों ने ही मना कर दिया है कि हम अभी कुछ नहीं ले रहे, तो मैंने हम तीनों के लिए चाय बनाई है। तो बस सबसे पहले पापा को चाय दे दूँगी और फिर मैं भी चाय ले लूँगी। तो चलिए ये हमारा जो है चाय का टाइम है, अब पापा को मैंने दे दी है और लास्ट में अब मेरी चाय जो है वो मैं छान लेती हूँ। और अदरक वाली चाय इतनी सर्दी में गर्मा गर्म, और वो भी कप भर के। और ये मेरे कप ना बहुत बड़े नहीं हैं <laughs> क्योंकि आपको दिखेगा कि कप भरा हुआ है, और मैं चाय लेती भी हूँ थोड़ा सा बड़ा कप ही। मेरी तीन चाय पूरे दिन में होती हैं, लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा।
हाँ जी, तो चाय वगैरह सब हो गई है और अब बैठी हूँ आपसे दो मिनट बातें करने के लिए, क्योंकि फिर मैं जो है थोड़ा सा लेट गई थी, थोड़ा सा फ़ोन देख रही थी, उसके बाद फिर बीच में मैंने कुछ रिकॉर्ड नहीं किया। फिर लग जाऊंगी शाम के काम में, यही बस एक काम एक टाइम का हो गया, फिर अगले टाइम का, फिर अगले टाइम का, बस अपना इसी तरह जो है गाड़ी चलती रहती है। और आप सर्दी तो देख ही सकते हैं क्योंकि पूरा दिन से मेरा शॉल नहीं उतरा। स्वेटर आज मैंने पहना नहीं है क्योंकि जो सूट है ये ये मोटे कपड़े का सूट है मेरा, तो स्वेटर तो मैंने नहीं पहना। आ, फिर बस बार बार ऐसे होता नहीं, बर्तन करो फिर उतार दूँ फिर पहन लूँ, तो वो मैंने आज पहना ही नहीं है अभी तक स्वेटर, लेकिन शॉल ज़रूर ले रखा है। शॉल का यह है कि पापा रहते हैं तो जो है सर पे रखना ही पड़ता है, तो इसलिए तो शॉल मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये शॉल ना मेरा मोटे कपड़े का है, मतलब जो प्योर वुलन का शॉल है, ये सूट का ही है, इस वाले सूट का नहीं है, ये दूसरे वाले सूट का, तो शॉल तोड़ना पड़ता है। आज पूरा दिन मुझे शॉल शॉल में ही हो गया है, पर क्या करें, सर्दी का मौसम जाने का नाम नहीं ले रहा है। अब ये तो है नहीं कि वीडियो में आने के लिए मैं <laughs> साड़ी पहनूं या फिर गर्म कपड़े ना पहनूं, देखिए वो तो नहीं भाई, पहले तो अपना जो है शरीर देखना होता है। और ऐसे अच्छा भी नहीं लगता एक दिन मैं साड़ी में आ जाऊं, एक दिन फिर मैं शॉल स्वेटर ये पहन के आ जाऊं। लेकिन मैं साड़ी जो है सोच रही हूँ कितने दिन से पहनने की, एक दिन मैं साड़ी पहन लूँ, मेरा मन हो रहा है, लेकिन इतनी सर्दी में ना हिम्मत नहीं होती है। और एक दिन तो चलिए मैं दो घंटे के लिए साड़ी पहन लूँ, वीडियो में आ जाऊँ, चलो भाई हो गया साड़ी पहन ली, <laughs> और अगले दिन फिर वही शॉल स्वेटर सब कुछ, क्योंकि ठंड तो उतनी है डेली, कम ज़्यादा तो होती नहीं है कि आज तो चलो है ही नहीं बिल्कुल, तो गर्मी आ गई तो ऐसा तो होता नहीं है। लेकिन साड़ी में ना मेरा कई दिन से पहनने का मन कर रहा है, अब देखती हूँ वो आने वाली है, क्या आने वाला है, गणेश चतुर्थी, संकट चतुर्थी, तो संकट चतुर्थी आने वाली है, तो उस दिन मैं जो है साड़ी पहन सकती हूँ, पक्का नहीं। सर्दी में मेरी हिम्मत नहीं होती है साड़ी पहनने की <laughs> साड़ी के ऊपर शॉल वगैरह लिया नहीं जाता और शॉल के बिना मेरा काम चलता नहीं है, तो ये बात है, इसलिए मैं साड़ी नहीं पहनती। और यहाँ पे जो है हो रही है पढ़ाई दोनों भाइयों की, तो ये दोनों अपने अपने काम में लगे हुए हैं और मैं इन्हीं के पास बैठ के जो है बातें कर रही हूँ। उधर रूम में बिना रजाई के बैठना अच्छा नहीं लगता। गर्मी में ज़्यादातर उस रूम में वीडियो बनाती हूँ और सर्दी में <laughs> ज़्यादातर इस रूम में बनाती हूँ। हमारा पूरा घर खाली रहता है, बस एक रूम में रहते हैं। सर्दी में ना इधर उधर बैठने का बिल्कुल मन नहीं करता, बिल्कुल भी। तो बस ये सब रहा, बाकी आज कोई ख़ास काम हुआ नहीं। और अब बस शाम होने वाली है, पूजा का टाइम हो जाएगा और शाम को कोई ख़ास ज़्यादा बनना नहीं है कुछ भी। ये ऑफिस से आएंगे क्योंकि कल आ, कल इनका पूरा सफ़र में सुबह रात देर तक, और फिर आज फिर ये सफ़र में आए सुबह, फिर ऑफिस चले गए, तो इनकी हालत ख़राब है। ये आएंगे। चलिए तो अब वीडियो का एंड कर लेते हैं। बाकी आजकल ना वीडियो मैं छोटी छोटी बनाने की कोशिश कर रही हूँ, कई बार छोटी बनाने की कोशिश करती हूँ लेकिन एक आध वीडियो फिर भी जो है लंबी हो ही जाती है। तो चलिए अब इस वीडियो का एंड यहीं पे कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। और इससे पहली वीडियो जो है ये वीडियो आपको मिलेगी सैटरडे में, और जो फ्राइडे में वीडियो गई है वो थोड़ा सा लेट हो गई थी, तो अगर किसी ने ना देखी हो, notification ना मिली हो, क्योंकि कई बार होता है टाइम निकल जाता है ना तब वीडियो का, तो notification इधर उधर हो जाती है। तो अगर आपने नहीं देखी तो देखिएगा। बहुत ही अच्छे से प्यार से आप लोगों के लिए वीडियो बनाती हूँ, तो अगर नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं और वीडियो एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए मिलूँगी कल एक और नई प्यारी सी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thank you so much for watching.